तो दोस्तों वहार बुर्ट के चात्रों के लिए बहुत बड़ी खवार आ रही है यहां दोस्तों सबसे पर ये चैनल आप लोग को बताया था कि इंटर का रिजल 24 मार्च को आने वाला है और मैट्री का भी सबसे पर यही चैनल बताएगा दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे वीडियो के नीचे अगर लाल रंगे में सबस्क्राइब बटन दिख रहा है तो तक देखते हैं लिंक नीचे डिसकरफशन में देड़ा लूँगा दोस्तों जहां से आप लोग अपना रिजल चेक कर पाएंगे वहां पर क्लास 10 का डारेक्ट ओफिसियल लिंक दिया हुआ रहेगा जहां से आप लोग रोल नंबर रोल को डालने का उप्सन आएगा तो ल बिहार बोट तेंथ रिजल 2020 को लेकर यहांपे बिहार बोट के बार्मी कंख्षा के परिणाम तो आ चुख हैं लेकिन दसिक कंख्षा के परिणाम आने अभी बांकी है ऐसे में इस बार दसमी कंख्षा देने वाले विलियारत हों के मन में सवाल उठ रहोगा कि उनका result आख तक जो lockdun कर दिया गया है दोस्तों उसके लिए यहाँ पे रोक दिया गया है आपका result और थोरा सा agofie जो है आपको छेक होना बाकी है इस तरह से यहाँ पे नहीं तो result used आपका 31 March से पहले पहले result लहाल में घोषित कर देता जैसे कि आप लोगों 24 मार्च को 22 मार्च को खतम हुआ था दोथो इंटरमेडियेट का कॉपी का मुल्यांकन चिर्फ दो दिनों के अंदर यहाँ पे 24 मार्च को इंटर का रिजल्ट भी जारी कर दिया था और 25 मार्च तक था मैट्टी का मुल्यांकन हलाकि एक दिन पहले ही उसको बंद कर दिया गया मतलब 23 मार्च को ही बंद कर दिया गया दोस्तों नहीं तो यह आपका रिजल्ट जो है अभी 37 या फिर 28 मार्च को हर परहाल में देखने को मिलता लेकिन इस लोकडोन के वज़से आप लोगो को सिर्फ 21 दिन का और इंजार करना होगा दोस्तों ऐसे में यह माना जा रहा है कि विहार बोट के को देखनों के मिल जाएगा थीक? बोटक के वेपसाइट पर जारी कर दिया जाएगा तो जैसी निज निकल करा रहा यहां पर भी ठीक है तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों ताकि हर छात्रों के पास ये वीडियो पहुंच जाए और जान पाए दोस्तों अपने का दस्मिक अख्षाय का जो रिजल्ट है आखिर कव आएगा बहुत सारे छात्र यहाँ पर परिशान है कि आखिर कव आएगा इंटर का जारी होने के बाद ठीक है तो आप लोग घवराई यह मत रिजल्ट जो है आपको 15 अपरिल तक हर हाल में देखने को मिल जाएगा लिंक नीचे डिस्कॉप्सर में है मिलते हैं नेक्स वीडियो में